हेलो, हाय, हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? एकदम बढ़िया, मस्त। तो बच्चों आज के इस सेशन में हम लोग जिस टॉपिक को पढ़ेंगे वह टॉपिक है विभव और विभवांतर। तो बेसिकली आपके फिजिक्स में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि विभवांतर को डिफाइन किया गया है, यानी कि इसको परिभाषित किया गया है, विभव को परिभाषित नहीं किया गया है। लेकिन हम लोग जुगाड़ के थ्रू विभव को जानते हैं। तो आज का सेशन बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। आप लोग इस चीज़ को जानते भी हैं या नहीं जानते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूं कि भौतिक विज्ञान में केवल और केवल विभवांतर को परिभाषित किया गया है, विभव को परिभाषित नहीं किया गया, यानी इसकी कोई परिभाषा नहीं है। लेकिन जुगाड़ के थ्रू हम लोग जो है विभव को भी परिभाषित करते हैं। अब कैसे करते हैं तो इस सेशन को हम लोग बहुत अच्छी तरीके से जानेंगे, बहुत मज़ेदार होने वाला है। साथ ही साथ मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आखिर विभवांतर की हमको जरूरत क्यों पड़ती है। तो इस विभवांतर की इंपॉर्टेंस आपको जब आप चैप्टर पढ़ेंगे धारा विद्युत, तो वहां पर आपको समझ में आने वाली है कि आखिर सर ने ऐसा क्यों कहा कि विभवांतर इंपॉर्टेंट है और इसके इसका पढ़ने का पीछे रीजन क्या है। तो वहां पर हम लोगों को विभवांतर को अच्छी तरीके से समझ में आएगा। लेकिन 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 रुको जरा, सब्र करो, यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छी तरीके से मैं आपको विभवांतर को डिफाइन करने वाला हूं। तो क्या आप तैयार हैं? जी हाँ, आप बिल्कुल तैयार होंगे। इतनी अच्छी क्लास के लिए कैसे कोई नहीं, कोई तैयार नहीं हो सकता भाई, सब तैयार होंगे उम्मीद करते हैं। तो विभवांतर को हम लोग सीखने वाले हैं बहुत ही धमाकेदार अंदाज से। तो विभवांतर क्या है, सबसे पहले इसी पर चर्चा करेंगे। विभवांतर, विभवांतर जिसे इंग्लिश में बोलते हैं बेटा potential difference, ठीक है, potential difference. जैसे मान लीजिए, मान लीजिए ये हमारे पास वैद्युत क्षेत्र है। अब वैद्युत क्षेत्र यहां पर पहले से, मतलब कि यहां पर पहले से कोई ना कोई आवेश होगा। ओके, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। मान लो ये बोर्ड पे हमारे पास पूरा ये वैद्युत क्षेत्र है और इस वैद्युत क्षेत्र में मैंने दो बिंदुओं को लिया, ठीक है। इन बिंदुओं का नामकरण भी कर दे रहा हूं मैं, इसका ए बोल दिया और इसको बी बोल दिया, ठीक है। बहुत अच्छा लग रहा है ए और बी, हालांकि आप यहाँ पर पी और क्यू भी ले सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। <laughs> नामकरण करना है आप सोनू मोनू भी ले लो, ले लो, रेखा शालिनी ले लो, जैसा भी अगर कोई देख रहा हो तो मतलब ये मत सोचना सर मेरा ही नाम ले लिया यहाँ पर, तो आप कुछ भी ले लो, ठीक है, ओके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मैंने बोला कि मान लीजिए ये हमारे पास वैद्युत क्षेत्र और वैद्युत क्षेत्र में मैंने दो बिंदुओं को लिया, ठीक है। बिंदु बी से मैं परीक्षण आवेश को बिंदु ए तक ला रहा हूं। किसको ला रहा हूं? किसी आवेश को, उसको नाम दे दिया मैंने परीक्षण आवेश, टेस्टिंग चार्ज जिसे बोलते हैं इंग्लिश में, परीक्षण आवेश। अच्छा, ओके, ठीक है सर जी, आप बता रहे हैं, मैं सुन रहा हूं, मान भी रहा हूं, ठीक है। तो ये क्यू नॉट जो है बिंदु बी से ए तक मैं ला रहा हूं। अच्छा, तो क्या ये अपने ऐसे चला आएगा?
हाँ आ जाएगा सर, आप, आप ला रहे हैं तो आ जाएगा ना, बिल्कुल सही बात है, ला रहे हैं तो आना भी चाहिए। लेकिन, लेकिन बच्चा यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहले से वैद्युत क्षेत्र मौजूद है। क्या है, मान लो ये यहाँ पर पूरा ये वैद्युत क्षेत्र है, ठीक है। अब वैद्युत क्षेत्र मौजूद है तो आवेश को हम एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ला रहे हैं, तो वैद्युत क्षेत्र क्या कहेगा, अब भैया तुम चले आओ, ऐसा तो नहीं है, नहीं। वो इससे पूछेगा सवाल, क्या पूछेगा कि भैया तुम कैसे हो, कैसे आना हुआ आपका। अगर वो उसके जैसा ही हुआ, मतलब उसी जैसा हुआ, तो वो कहेगा मेरे पास आ जाओ। अगर नहीं हुआ तो वो कहेगा कि भैया दूर निकलो, चलो हटो यहां से। तो जरा ध्यान दीजिए, यहां पर जो है ये परीक्षण आवेश कैसा होता है, धनात्मक होता है। अच्छा, और ये वैद्युत क्षेत्र हम लोग बाहर ले रहे हैं तो इसका मतलब है वैद्युत बल रेखाएं बाहर निकल रही होंगी, मतलब कि वो प्लस क्यू आवेश होगा। ओके ठीक है, तो प्लस क्यू आवेश, ये भी प्लस क्यू आवेश, तो ये आप देखिए कि वैद्युत क्षेत्र इसे क्या करेगा, इसे बाहर की ओर धक्का देगा, यानी इसको दूर भेजेगा, समझ रहे हैं ना आप। तो यहां पर बल लगाएगा और वो बल होगा कितना, बाहर की ओर। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात आपने बता दिया और क्लियर भी हो गया है। अच्छा, लेकिन फिर भी मैं बहुत, मैं, मैं भैया मैं बहुत जबरदस्त, जबरदस्त, मतलब यहाँ पर क्या बोलूं, मैं यहाँ पर बहुत जिद्दी हूँ, मैं यहाँ पर बहुत जिद्दी हूँ और मैं कसम खा के बैठा हूँ कि क्यू नॉट को मैं बिंदु बी से ए तक ले जाऊंगा ही ले जाऊंगा। अच्छा सर जी ठीक है, तो ले जाइए, उसमें आपको रोका किसने है? बिल्कुल भाई, कौन रोक सकता है। मैं बिंदु बी से क्यू नॉट को बिंदु ए तक ला रहा हूं, लेकिन रोक रहा है वैद्युत क्षेत्र, जी हाँ, फिर भी मैं ला रहा हूं, इसका मतलब है कि मुझे इस बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ रहा है। इतनी बात समझ गए, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। तो यहां पर कार्य कैसा होगा, एक्सटर्नल, क्योंकि हम लोग बाहर से ला रहे हैं तो बाह्यतम कार्य होगा, ये ध्यान रखिएगा। कैसा कार्य होगा, बाह्य कार्य होगा। ओके, जिसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं एक्सटर्नल, एक्सटर्नल, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम लोग केवल जानते हैं कार्य, लेकिन ये नहीं जानते हैं कार्य कैसा होगा। तो यहाँ पर जो कार्य होगा वो एक्सटर्नल कार्य होगा, क्योंकि हम लोग वैद्युत बल के विरुद्ध कार्य कर रहे होंगे तो बाहर से कार्य कर रहे होंगे तो बाह्यतम कार्य होगा, ठीक है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो ये कार्य हो गया। तो हमने क्या किया, हम बिंदु बी से बिंदु ए तक परीक्षण आवेश को ला रहे हैं और इतना हमें बाहर कार्य करना पड़ रहा है, तो बाह्य एक्सटर्नल यानी कि, अ, डब्ल्यू एक्सटर्नल बटी क्यू नॉट, इसी को हम लोग उन दोनों बिंदुओं के बीच परीक्षण आवेश के नाम से, सॉरी, विभव विभवांतर के नाम से जानते हैं। एक बार मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बिंदु बी से परीक्षण आवेश को बिंदु ए तक ला रहा हूं, तो मुझे इस बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ रहा है, तो वही कार्य और परीक्षण आवेश का जो अनुपात है उसी को उन दोनों बिंदुओं के बीच वैद्युत विभवांतर कहा जाता है। सर ये तो चीज जो है ऐसा लग रहा है ऊपर ऊपर निकल गई, कोई बात नहीं, फिर से मैं आपको रिपीट कर रहा हूं। इसे हम लोग डेल्टा बी बोल सकते हैं, तो डेल्टा बी बराबर डब्ल्यू एक्सटर्नल बटे क्यू नॉट. ये आपके पास एक फार्मूला निकल के आ गया। ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए जरा, आप बताइए, ये क्यू नॉट को मैं यहां तक ला रहा हूं, बिंदु बी से ए तक ला रहा हूं, तो कार्य कितना पड़, करना पड़ रहा है उस पर, बाहर एक्सटर्नल, यानी क्यू नॉट पर हमको कार्य करना पड़ रहा है कितना, डब्ल्यू एक्सटर्नल। तो एक कूलाम आवेश पर कितना करना पड़ेगा भैया, तो सीधी सी बात है क्यू नॉट का भाग लगा दीजिए। जैसे, जैसे पांच पेन का मूल्य पच्चीस रुपया है तो एक पेन का मूल्य कितना हो जाएगा, पच्चीस बटे पांच। तो इसी हिसाब से आप समझिए। और डब्ल्यू एक्सटर्नल बटे क्यू नॉट को ही हम क्या बोलते हैं, डेल्टा वी। तो यहां पर आप देखिएगा, यानी एक कूलाम आवेश को, एक कूलाम आवेश को बिंदु किन्हीं, देखो एक कूलाम आवेश को किन्हीं दो बिंदुओं के बीच लाने में जो किया गया कार्य होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उन दोनों बिंदुओं के बीच वैद्युत विभवांतर कहते हैं। फिर से सुनिए मैं क्या बोल रहा हूं, वैद्युत क्षेत्र में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच, वैद्युत क्षेत्र में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच एक कूलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसी कार्य को ही हम उन दोनों बिंदुओं के बीच वैद्युत विभवांतर कहते हैं। बहुत अच्छी तरीके से सर जी आपने समझा दिया, बहुत मजा आ गया। ठीक है, मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं और आप लोग भी अगर समझ गए होंगे तो कमेंट सेक्शन में जरूर इस डिफिनीशन को लिखें। देखिए क्या कि पूरा ये हमारे पास वैद्युत क्षेत्र है, उसमें दो बिंदु लिए, इन दो बिंदुओं के बीच में हमने एक कूलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले गए, तो जो कार्य करना पड़ रहा है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग वैद्युत विभवांतर कहते हैं। तो देखिए डिफिनीशन कि वैद्युत क्षेत्र में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच, ठीक है, किन्हीं दो बिंदुओं के बीच एक कूलाम आवेश को ले जाने में जो किया गया कार्य है उसी को हम लोग वैद्युत विभवांतर कहते हैं। ओके सर जी, ठीक है, समझ में आ गया। तो एक कूलाम आवेश को ले जाने में जो आप कार्य कर रहे हैं उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वैद्युत विभवांतर। अब चूंकि एक कूलाम आवेश बहुत बड़ा आवेश होता है, इसीलिए हम लोग क्यू नॉट आवेश को ले जाते हैं। किसको ले जाते, कितना को ले जाते हैं, क्यू नॉट आवेश को ले जाते हैं। तो ये हमारे पास डिफिनीशन, आ, बनती है क्या कि वैद्युत क्षेत्र में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच ए, एक कूलाम आवेश को ले जाने में किया गया जो कार्य होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग वैद्युत विभवांतर कहते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास डिफिनीशन होती है वैद्युत विभवांतर की। उम्मीद करते हैं समझ में आ गई होगी आप लोगों को। अब बात करते हैं हम लोग विभव, विभव, ठीक है, तो चर्चा करने वाले हैं हम लोग विभव पर। तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि इसको मैं रफ कर रहा हूं, ठीक है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि आपके भौतिक विज्ञान में यानी फिजिक्स में विभव को डिफाइन नहीं किया गया है, केवल विभवांतर को डिफाइन किया गया है। लेकिन हम लोग जुगाड़ लगाकर, कैसे जुगाड़, जुगाड़ लगाकर क्या करते हैं, विभव को भी परिभाषित करने का प्रयास करते हैं और करते भी हैं। देखो किस प्रकार से। तो बात करने जा रहे हैं हम लोग विभव पर। ओके, तो विभवांतर क्या है अभी हम लोग जान चुके हैं कि दो बिंदुओं के बीच एक कूलाम आवेश को हम लोग ले जाते हैं तो जो कार्य करना पड़ता है उसी को हम लोगों को, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वैद्युत विभवांतर के नाम से जानते हैं। ठीक है सर जी। यहां पर क्या है, विभव को समझने के लिए मान लो ये बिंदु ए है, यहां पर तो दो बिंदु थे वैद्युत क्षेत्र में, लेकिन अब दूसरा जो बिंदु था, जब विभवांतर को हम लोगों ने डिफाइन किया था, दो बिंदु थे, बिंदु ए और बिंदु बी। लेकिन जब विभव को हम लोग डिफाइन करते हैं तो बिंदु बी को हम लोग, यानी एक बिंदु को हम लोग कहां ले जाते हैं, अनंत पर मान के चलते हैं। कहां पर, अनंत पर। ठीक है, अब क्या है, अब अनंत से हम लोग किसको ला रहे होंगे भाई, परीक्षण आवेश को क्यू नॉट को ला रहे होंगे। तो आप जानते हो, ठीक है सर जी, अभी आपने बताया कि दो बिंदुओं के बीच जो विभवांतर होता है वो बाह्य एक्सटर्नल बटे क्यू नॉट के बराबर होता है। ठीक है सर, ओके। तो यहां पर आप देखिए विभव को किस प्रकार डिफाइन किया गया है कि जो दूसरा बिंदु होगा उसे हम लोग कहां पर लेंगे, अनंत पर लेके चलेंगे। तो अनंत से जब हम लोग परीक्षण आवेश को बिंदु ए तक ला रहे हैं तब जो हमको कार्य करना पड़ता है वही कार्य और परीक्षण आवेश का जो अनुपात होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उस बिंदु पर विभव के नाम से जानते हैं। अच्छा बेटा, एक बात और कि फिजिक्स में ध्यान दीजिएगा, फिजिक्स में अनंत पर हम लोग विभव को जीरो मान के चलते हैं, क्योंकि अनंत पर हम लोग विभव रखने थोड़ी ना जाएंगे। ठीक है, तो वहां पर हम लोग जीरो मान के चलते हैं। तो जब हम पर, अ, अनंत पर जीरो होगा तो यहाँ पर जब जीरो रख दोगे इसकी वैल्यू, तो वी ए बराबर निकल के आ जाएगा डब्ल्यू एक्सटर्नल बटे क्यू नॉट। तो इस प्रकार हमारे पास विभव की भी डिफिनीशन को हम लोग जुगाड़ के थ्रू निकाल लेते हैं। कैसे कि एक बिंदु को हम लोग अनंत पर रख देते हैं और अनंत से हम ये मान चल रहे हैं परीक्षण आवेश को ला रहे हैं बिंदु ए तक, तो जो कार्य करना पड़ रहा है वही उस बिंदु पर क्या कहलाता है, वही उस बिंदु पर विभव का, विभव का मान कहलाता है। ठीक है, तो विभव क्या है कि अनंत से परीक्षण आवेश को बिंदु, किसी बिंदु पर, वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु पर लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसी कार्य को ही हम लोग उस बिंदु पर विभव के नाम से जानते हैं। ठीक है, लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, यहां पर मैं आपको ये पॉइंट आप याद ही रखिएगा। मान लीजिए कि आपको अनंत पर विभव का मान जीरो ना देकर कुछ और दे दें, ठीक है, जीरो ना देकर मान लो कोई वैल्यू दे दें, तब आपसे बिंदु ए पर विभव पूछ लिया जाएगा, तो कैसे निकालेंगे? तो भैया आप इसे अगर उधर ले जाओगे तो ये उधर माइनस का उधर जाकर प्लस हो जाएगा ना, तो यहाँ से बी ए बराबर आ जाएगा डब्ल्यू एक्सटर्नल बटे Q naught plus B B. तो आपके पास अगर मान लीजिए इन केस क्वेश्चन में बिंदु जो बी है अनंत पर है और वहां पर विभव का मान मान लो कि इन केस कुछ दे दिया गया, ठीक है, तो आप बिंदु ए पर अगर विभव का मान पूछा जाएगा तो आप लोग कैसे निकालेंगे? B A minus B B हम लोग जानते हैं दो बिंदुओं का जो अंतर होता है, विभव का अंतर होता है, वो बाहर एक्सटर्नल बटे क्यू नॉट होता है। तो यहां से अगर हमें बिंदु ए पर विभव निकालना होगा तो मैं इसको उधर ले जाऊंगा, प्लस का हो जाएगा, और इसकी वैल्यू अगर कुछ होगी तो हम लोग आसानी से उस बिंदु पर विभव को निकाल सकते हैं। ओके, आई होप आप लोगों को विभव और विभवांतर से जुड़ी हुई जो भी चीजें थी वो समझ में आ गई हैं। अब मैं आपको दो चीजें और बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें यानी महत्वपूर्ण बिंदु के नाम से आप रख सकते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनकी इंपॉर्टेंस आप वहां पर देखेंगे जहां पर हम लोग इसके, इसके बिंदु आवेश की वजह से विभव को गणना कर रहे होंगे, यानी किसी बिंदु आवेश की वजह से विभव कितना हो रहा होगा उसकी बात कर रहे होंगे। जैसे यही है, इसकी इस बिंदु पर अगर हमें विभव का मान निकालना है, अभी तो हम लोगों ने विभव को यहाँ पर डिफाइन किया, लेकिन अगर इस विभव को मान को निकालना है तो इसकी इंपॉर्टेंस होगी। तो क्या है वो दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि महत्वपूर्ण पॉइंट जिन्हें हम लोग बोल सकते हैं, महत्वपूर्ण पॉइंट, महत्वपूर्ण बिंदु, बिंदु, ठीक है। तो दो महत्वपूर्ण बिंदु क्या है, चलिए उन पर बात कर लेते हैं। तो देखिए बेटा, पहला पॉइंट क्या है, पहला पॉइंट है कि जो परीक्षण आवेश क्यू नॉट है इसे हम लोग बिंदु एक से दूसरे बिंदु तक, यानी किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जब लाते हैं तो बहुत धीरे धीरे लाते हैं, ठीक है। यानी परीक्षण आवेश को, परीक्षण आवेश को किसी बिंदु पर, पर धीरे धीरे लाना होता है, धीरे धीरे, स्लोली स्लोली, बहुत ही धीरे धीरे, धीरे धीरे लाना होता है। ऐसा क्यों? देखिए अगर हम लोग तेज लेके आएंगे तो उसका वेग बदलेगा, और अगर वेग बदला तो उसके पास गतिज ऊर्जा भी बदल जाएगी। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर परीक्षण आवेश को धीरे धीरे लाते हैं ताकि उसका वेग और गतिज ऊर्जा ना बदले, गतिज ऊर्जा ना बदले। दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, क्या है कि यहां पर जो बाह्य कार्य होता है, बाह्य कार्य होता है, ठीक है, जिसे बोलते हैं डब्ल्यू एक्सटर्नल, सदैव सदैव डब्ल्यू वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र, ठीक है, यानी कि डब्ल्यू इलेक्ट्रिक से के विपरीत होता है, के विपरीत होता है, के विपरीत होता है, विपरीत होता है। क्या मतलब हुआ? मतलब यह हुआ कि जो बाह्य बल होगा, बाह्य बल एफ एक्सटर्नल, वो हमेशा सदैव एफ ई के विपरीत होगा। तो ये दो महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, इनको बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोग तैयार भी रखिएगा दिमाग में, आप आराम से बिठा सकते हैं। भाई देखो, परीक्षण आवेश को अगर हम बिंदु ए, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ला रहे हैं और तेजी से लाएंगे तो तेजी से लाने पर उसका वेग बदल, बढ़ सकता है, वेग परिवर्तित होगा, और अगर वेग परिवर्तित हुआ तो गतिज ऊर्जा भी बढ़ जाएगी। तो हमारा मकसद ही रहता है कि हम लोग जो है जब परीक्षण आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाते हैं तो उसका ना तो वेग बदलना चाहिए और ना ही गतिज ऊर्जा में कोई भी परिवर्तन होना चाहिए। ये दोनों कैसे रहनी चाहिए? निश्चित रहनी चाहिए, कांस्टेंट रहनी चाहिए, बदले ना। दूसरा, जो आपका बाह्य बल होगा, बाह्य बल, ठीक है, यानी कि बाह्य बल होगा या बाह्य कार्य हम बोलें, वो हमेशा वैद्युत क्षेत्र के विपरीत होगा, क्योंकि वैद्युत क्षेत्र क्या कर रहा होगा, वैद्युत क्षेत्र उसको बाहर की ओर पुश कर रहा होगा, लेकिन हम लोग परीक्षण आवेश को उसकी ओर ऐसे ला रहे होंगे। तो हमेशा ये कार्य जो आप देखेंगे कि जो बाह्य कार्य होगा, जो हम बाहर से ला रहे होंगे, वो वैद्युत क्षेत्र के विरुद्ध जो होगा वो हमेशा विपरीत होगा। और आप देखेंगे यहाँ पर क्या देखेंगे कि जब ऐसा होगा तो यहाँ पर जो बाह्य बल हम लगा रहे होंगे वो, वो सदैव, सदैव जो है कैसा होगा, विपरीत होगा किसके, एफ ई के, यानी कि जो वैद्युत क्षेत्र बल लगा रहा होगा उसके, ठीक है। तो ये दो महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, इनको आप अच्छी तरीके से रिवाइज कर लीजिए, तैयार कर लीजिए। अब हम लोग जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं, यकीन मानिए बेटा, आप उसे अच्छी तरीके से तैयार करके जाएं और उससे आपको बोर्ड एग्जाम में कुछ ना कुछ देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि आपके बोर्ड एग्जाम में वही पूछ दिया जाए, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हम लोग उस टॉपिक पर आते हैं और चर्चा करने वाले हैं क्या कि बिंदु आवेश के कारण, अभी मैंने बताया जैसे ही ये बिंदु रखा था यहाँ पर हम लोगों ने विभव को देखा था, तो यहाँ पर ये विभव कितना हो सकता है इस पर चर्चा करनी है। तो हेडिंग डालो, लगाओ हेडिंग, बिंदु आवेश के कारण, बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव। चलिए इस पर बात करेंगे, उत्पन्न वैद्युत विभव, ठीक है भाई। बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव, बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव। आओ बच्चों इस पर चर्चा करते हैं हम लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, देखिए बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव। अभी हमने आपको बताया कि वैद्युत विभव को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, जब हमारा एक बिंदु जो है अनंत पर होता है और अनंत से हम लोग परीक्षण आवेश को जिस बिंदु पर बात करनी होती है विभव के बारे में वहां तक लाते हैं। मतलब कि अगर मान लो इस बिंदु P पर बात करनी होती है तो बी पी बराबर वो कितना हो जाएगा, W external बटे क्यू नॉट. ये हमको इस बिंदु पर विभव देता है। तो हमारा मकसद होगा W external को निकालना, तो W external निकलेगा, निकालना है सॉरी, ठीक है, ये हमको निकालना होगा। तो W external कैसे निकलेगा, तो आपको पता है कि यहाँ पर कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन, तो हमको यहाँ पर बल चाहिए होगा। तो बच्चा बल पर थोड़ा बात करते हैं। तो बल देखो आपके पास कक्षा ग्यारह में आपने पढ़ा होगा कि दो प्रकार के होते हैं, संरक्षी और असंरक्षी बल। तो संरक्षी बल क्या होता है, अगर आपने कक्षा ग्यारह पढ़ा होगा तो अच्छी तरीके से अगर पढ़ा होगा तो पढ़ा होगा इन चीज़ों को, अगर नहीं पढ़ा है तो बेटा वो आपका पाप है। और अगर यही पाप आप अगर इंटर में भी करेंगे तो फिर बेटा जो है फिर गंगा नहाने पर भी ये पाप धुलने वाले नहीं है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि संरक्षी बल क्या होता है। जैसे मान लो बिंदु एक ये है और एक बिंदु ये है, जिसको मैंने बोल दिया कि ये वन है और ये टू है। अगर मैं वन से टू पर जा रहा हूं, मान लो इस प्रकार गया, तो हमको मान लो यहां पर ये कार मिला ऐसे। अगर मैं यहां पर गया तो बी कार कितना होगा, डब्ल्यू। यानी कि जो संरक्षी बल वे बल होते हैं जिनमें हम किसी भी पाथ पर चलें, कैसे भी, मतलब किसी भी पाथ पर चलें, वो पाथ बिल्कुल भी निर्भर नहीं करता है इस बात पर कि वो पाथ कैसा है, बस वहां पर जो कार मिलेगा वो हमेशा कितना मिलेगा, बराबर मिलेगा, यानी कि डब्ल्यू होगा। ठीक है, ओके। मान लो मैं ऐसे गया तब भी आपको मिलेगा कितना, डब्ल्यू। दूसरी चीज, ये पहली बात हो गई। दूसरी मोटी बात क्या है, दूसरी मोटी बात है जिससे मान लो बिंदु एक से बिंदु बी तक गए, मान लो ये बिंदु ए है और ये सॉरी एक है और ये दो है, मैं यहां से एक बिंदु बी में कुछ इस प्रकार से गया, मान लो यहाँ पर मैं राउंड शेप पे गया या कैसे भी मान लो, ठीक है, ऐसे गया तो ये जो कार मिलेगा वो डब्लू, और वापस ऐसे ही मैं आ गया तो वो भी कार कितना होगा डब्लू, चूंकि कैसे भी जाओ कार बराबर मिलेगा, पथ पर निर्भर ही नहीं करता है। ठीक है भैया, ओके सर जी, ठीक है, मान लिया। लेकिन आप देख रहे हो ये हम लोग गए हैं, यहाँ पर जो कार हो रहा है डब्लू एक्सटर्नल, वो कह रहा है कहाँ, कहाँ तक गए हैं, वन से टू गए हैं, वन से टू गए हैं, और यहाँ पर जो गए हैं वो क्या कहाँ गए हैं बेटा, टू से वन पर गए हैं, तो दोनों कार्य बराबर हैं, लेकिन आप देखो इनकी डायरेक्शन कैसी है, अपोजिट है। तो ये इधर गया तो कैसा हो गया, प्लस का मान लिया, और ये गया तो माइनस का हो गया। तो यहाँ पर W टोटल की बात करेंगे वो कितना आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि एक प्लस का है और दूसरा माइनस का, तो जीरो आ जाएगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि W एक्सटर्नल जो है वो वन टू टू में अगर मैं पॉजिटिव लेके जा रहा हूँ तो ये उतना ही होगा, लेकिन निगेटिव हो जाएगा। ये चीज समझ में आ रही है। तो ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं संरक्षी बल के बारे में कि यहाँ पर संरक्षी बल पाथ पर डिपेंड ही नहीं करता है कि आप कैसे भी गए, आप ऐसे गए, आप सीधे चले गए एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर, या आप ऐसे करके गए, या आप ऐसे करके गए, कैसे भी करके, करके जाओगे, हर एक पाथ पर आपको जो कार्य मिलेगा वो कैसा होगा, इक्वल होगा। और असंरक्षी बल में क्या होता है, यही कार्य अलग-अलग हो जाता है। तो यहाँ पर जो संरक्षी बल का कॉन्सेप्ट था वो आपको उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो हमने देखा कि अगर हम लोग एक सर्कुलर पाथ पर जाते हैं तो कार्य तो हमको बराबर मिलेगा, लेकिन कहने का मतलब वन से टू और टू से थ्री में अगर, सॉरी टू से वन में आए तो हमको जो कार्य मिलेगा वो कैसा मिलेगा, इक्वल मिलेगा, लेकिन अपोजिट साइन का मिलेगा। ठीक है, ओके। तो अब समझ में आ गया हमको कि बिंदु P पर या कोई भी बिंदु ले लिया, मान लो यहाँ पर परीक्षण आवेश रखा है, बिंदु आवेश O पर Q, जिसे हम लोग स्रोत आवेश के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं, स्रोत आवेश। और इस पर एक, इसके कारण एक बिंदु P है जिससे कि मैंने मान लिया कि R दूरी पर स्थित है वो बिंदु O से यानी कि Q से, जहां पर विभव के मान की गणना करनी है, यानी कि BP बराबर W एक्सटर्नल बटे Q नॉट ये होगा। लेकिन W एक्सटर्नल कितना होगा, sorry my mistake, W external कितना होगा वो कितना होगा, उस पर हम लोगों को चर्चा करनी है, वही हम लोगों को बात करनी है। तो वैद्युत विभव के लिए अभी मैंने बताया कि बिंदु कहां पर लेते हैं हम लोग, अनंत पर लेते हैं। तो मान लो अनंत पर कहीं परीक्षण आवेश रखा है और उसे हम लोग कहां तक ला रहे हैं, कहां तक ला रहे हैं, बिंदु P तक ला रहे हैं। और यहां पर हमको गणना करनी है वैद्युत विभव की। ठीक है, ओके, यहां तक समझ में आ गया, क्लियर, ओके। तो मैंने आपको दो मोटा मोटी बात बताई थी, याद है, याद है ना, याद है, हाँ जी याद होंगी, याद होनी भी चाहिए। क्या बताया था कि जब भी हम परीक्षण आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाते हैं तो बहुत ही धीरे धीरे लाते हैं, स्लोली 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 स्लोली, बहुत ही धीरे धीरे लाते हैं या बहुत ही धीरे धीरे दूर ले जाते हैं। ठीक है, तेज नहीं लाते हैं, यानी कि एकदम नहीं लाते हैं। क्यों? क्योंकि उसके वेग में परिवर्तन आ सकता है और वेग में परिवर्तन मतलब उसकी ऊर्जा में भी परिवर्तन आ जाएगा। ठीक है भाई, ओके, ठीक सर, यह बात समझ में आ गई। तो हमको क्या करना है, हमको यहाँ से परीक्षण आवेश को बिंदु P तक लाना है। ठीक है, तो आपने देखा कि हम यहाँ तक लाएंगे तो हमको एक कार्य मिलेगा, W एक्सटर्नल कितना, अनंत से P तक लाना है, बिल्कुल सही। अगर मैं मान के चलूं कि मैं परीक्षण आवेश को बिंदु P से अनंत तक ले जाऊं, ये भी तो हो सकता है, तो यहां पर भी कार्य होगा W एक्सटर्नल, वो कितना, P से इनफाइनाइट तक। ठीक है भाई, अनंत से हम लोग P तक ला रहे हैं या P से अनंत तक ले जाएं तो बात एक ही है, दोनों कार्य कैसे होंगे, एक्सटर्नल T बनेगा। ठीक है, दोनों कार्य कैसे होंगे, बराबर होंगे, बट साइन कैसा हो जाएगा, निगेटिव। अभी बताया था यहाँ पर, याद है संरक्षी बल का कॉन्सेप्ट। हाँ जी, तो क्या बताया मैंने कि W एक्सटर्नल अनंत से P तक लाने में हमको मिलेगा, या अगर हम P से अनंत तक ले जाएंगे तो भी हमको W एक्सटर्नल मिलेगा, लेकिन साइन का कैसा होगा, लोचा होगा, और वो साइन कैसा होगा, निगेटिव हो जाएगा, क्योंकि दोनों अपोजिट हो जाएंगे बल यहाँ पर, है ना, आ, आ, कार्य। तो मैं क्या करूंगा, हमको चाहिए होगा अनंत से P तक कार्य, लेकिन मैं निकालूंगा यहां पर P से इनफाइनाइट तक, और बस क्या करना होगा, दोनों इक्वल होंगे, बस माइनस चिन्ह का अंतर होगा, माइनस चिन्ह का कर देंगे गुणा, तो हमारा मकसद होगा P से इनफाइनाइट तक कार्य को निकालना। यानी कि मैंने मान लिया कि यहाँ P से मैं परीक्षण आवेश को अनंत तक ले जा रहा हूं, तो मैंने क्या बताया अभी, मैंने बताया कि हम लोग जब भी परीक्षण आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाते हैं तो बहुत ही स्लोली स्लोली ले जाते हैं, धीरे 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 धीरे, अचानक नहीं लाते हैं, ना ही अचानक ले जाते हैं, तेज नहीं लाते हैं, ना ही तेज ले जाते हैं, धीरे धीरे ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसका वेग नहीं बदलना है। ठीक है, वेग में परिवर्तन आ जाएगा तो उसकी ऊर्जा में परिवर्तन आ जाएगा। ओके, ठीक है सर, आपने बताया, समझ लिया हमने। तो मैंने मान लिया कि मान लो हम बिंदु पी ए तक पहुंच गए होंगे। ठीक है, अब जरा बिंदु ए पर कहानी को थोड़ा समझते हैं। ऐसे आपको ए बी सी डी बहुत सारे बिंदु मिलेंगे अनंत तक। ठीक है भाई, धीरे धीरे ले जाना है हम लोगों को, हाँ सर जी धीरे धीरे ले जाना है। ठीक है, चलो ए पर थोड़ी कहानी को समझते हैं। मान लो यहां पर परीक्षण आवेश को मैंने रखा क्यू नॉट. ठीक है, अब जरा ध्यान से देखो, अब आपकी पहले चैप्टर की जो भी चीजें हैं वो दिमाग में आनी चाहिए, आती होनी चाहिए। ये भाई साहब यहां पर बैठे हैं, इनको यहां पर रख दिया, दो बल, इसको मैंने मान लिया कि ये एक्स दूरी पर है, ये बिंदु ए जो है इस स्रोत आवेश से एक्स दूरी पर है। ओके सर जी, दो आवेश रखे गए हैं, रखे हैं, दो आवेश रखे हैं, तो कूलाम का नियम लगेगा? जी हाँ सर जी, बिल्कुल लगेगा। ठीक है, तो क्या होगा, ये जो Q है इस Q not पर बल लगाएगा, बिल्कुल लगाएगा कूलाम के नियम अनुसार। अब वो बल कैसा होगा ये हमको देखना है, आकर्षण या प्रतिकर्षण। तो यहाँ पर जरा ध्यान से देखिए, ये प्लस का है, ये भी कैसा है, प्लस का है, तो ये क्या करेगा, दूर भगाएगा। प्लस प्लस एक दूसरे को दूर भगाते हैं, तो ये इसको दूर भगाएगा, मतलब कि प्रतिकर्षण बल लगेगा, और वो बल की दिशा किधर होगी, एफ ई की जो दिशा होगी वो आप देखेंगे उस बल की दिशा इधर होगी। ठीक है सर, बिल्कुल समझ में आ गया, एकदम मक्खन की तरीके से। हाँ जी, अच्छा मैंने अभी बताया था आपको, हम लोगों की टेंडेंसी है इस बिंदु को पी तक लाने में, मतलब कि ये क्या करेगा, इसके अपोजिट एक बल लगाएगा जिसे हम बोलेंगे एफ एक्सटर्नल। बिल्कुल सही बात है सर, बिल्कुल लगेगा। तो यहां पर जो एफ ई और एफ एक्सटर्नल है, अगर दोनों बराबर नहीं होंगे, सोचो जरा ध्यान से सोचो, अगर दोनों बराबर नहीं हुए तो बेटा ये एफ ई अगर बढ़ गया तो अचानक एकदम भाग जाएगा, वो किधर, अनंत की तरफ एकदम जाएगा, जो कि हमको ऐसा करने नहीं देना है। और अगर मान लो एफ एक्सटर्नल बड़ा हो गया तो वो एकदम बिंदु पी तक आ जाएगा, जो कि हम लोगों को ये भी नहीं करना, अचानक नहीं लाने देना है, एकदम नहीं आने देना है। तो इसका साफ साफ मतलब समझ में आ रहा है कि ये दोनों बल बराबर होने चाहिए, ठीक है, लगभग बराबर होने चाहिए। इनफैक्ट मैं यही बोल दूंगा कि दोनों बराबर होने चाहिए, ठीक है, एफ ई जो है एफ एक्सटर्नल के बराबर होने चाहिए। बिल्कुल समझ में आ रही चीजें। हाँ सर जी, जब बराबर होंगे तो धीरे धीरे करके आगे या पीछे वो आवेश जाएगा। अगर इसका मान बढ़ गया अचानक तो वो एकदम भाग जाएगा, जो कि नहीं होने देना है। अगर इसका मान बढ़ गया तो वो इधर एकदम अचानक आ जाएगा, तो वो भी हम लोगों को नहीं करने देना है। तो दोनों बल कैसे होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। बिल्कुल सर समझ में आ गया, समझ में आ गया बहुत अच्छी तरीके से। अच्छा, एफ ई के बारे में तो हम लोग जानते हैं ना, एफ ई कितना होता है? हाँ जी, कूलाम के नियमानुसार हम लोग जानते हैं के Q Q naught upon R square, मतलब दोनों आवेशों के बीच की दूरी, दूरी कितनी है, एक्स, एक्स स्क्वायर हो जाए। ओके सर जी, क्लियर हुआ यहां तक, बिल्कुल एकदम मक्खन की तरीके से समझ में आ रहा है, ठीक है। अच्छा सर जी, यहां पर बिंदु ए पर आपने बात कर ली कि एफ एक्सटर्नल एफ ई दोनों बराबर होंगे और वो इतने होंगे। तो सर हमको आपने कहा कि कार्य निकालना है, तो कार्य के लिए जो है हम लोग कार्य कौन सा निकाल रहे हैं? कार्य भैया हम निकाल रहे हैं पी से इनफाइनाइट के लिए। लेकिन सर ऐसा क्यों, हमको तो चाहिए इनफाइनाइट से पी। हाँ भैया वही चाहिए हमको, लेकिन यहाँ पर देखो दोनों कैसे होते हैं, बराबर होते हैं, साइन का बस केवल लोचा है जिसे हम लोग बाद में माइनस कर लेंगे, और यहाँ पर हम लोग निकाल रहे हैं पी से इनफाइनाइट की ओर। ओके सर जी, समझ में आ गया। तो मैंने क्या किया, मैं इसको अब इधर ले जा रहा हूं, तो मान लिया ये थोड़ा सा विस्थापित हो गया और बिंदु बी पर पहुंच गया, यहां पर आप पहुंच गया, कहां पहुंच गया, बिंदु बी पर।
ठीक है, तो ये जो विस्थापन हुआ वो dx, तो dx विस्थापन के लिए अगर मैं कार्य बात करूं कि यहां पर इतने ए से बी तक गया, इतना छोटा सा विस्थापन हुआ, इसमें कार्य कितना हुआ, ठीक है, तो dx विस्थापन के लिए, विस्थापन के लिए अगर मैं कार्य के बारे में सोचूं तो dw उसे मैंने बोल दिया छोटा सा कार्य मिलेगा, छोटा सा, बिल्कुल छोटू सा, इतना बड़ा सा, ठीक है, छोटा सा कार्य। तो dw वो कितना होगा, आप जानते हो कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन, विस्थापन, तो विस्थापन यहाँ पर कितना है, dx है, और cos theta, cos theta, theta क्या है, दोनों कार्यों जो कार्य है उनके बीच, सॉरी दोनों बलों के बीच क्या कोण, तो यहाँ पर देखो ये किधर इधर जा रहा है, ये किधर इधर जा रहा है, तो इनके बीच का एंगल कितना है, दोनों के बीच का एंगल कितना है 180, कितना है 180। समझ में आ रही है चीजें कि नहीं भाई? अगर किसी बिंदु पर बल दो लगे हों, ठीक है, अपोजिट या कैसे भी लगे हों, दो लगे होते हैं, तो उनके बीच के कोण पर हम लोग डिपेंड करते हैं। कार्य वहां पर क्या होता है, F into F into D X cos theta होता है। तो यहाँ पर एफ इंटू डी एक्स विस्थापन हमने बोला है, तो कॉस थीटा, थीटा निकालना होगा तो दोनों बलों के बीच का कोण चाहिए होगा। तो दोनों बलों के बीच का कोण बेटा यहाँ पर कितना है, तो ये इधर है, ये इधर है, दोनों के बीच का कोण 180 हो जाएगा। तो ये हमारे पास 180 यानी कॉस 180 हो जाएगा। समझ रहे हो, समझ में आ रही हैं चीजें, क्लियर है ना यहाँ तक? आगे बढ़ा जाए, चलें बढ़े, अनुमति है, ओके चलो देखते हैं। तो यहाँ पर डी डब्ल्यू के बारे में अगर बात करी जाए तो वो कितनी आने वाली है, ये क्या है, एफ एक्सटर्नल, ओके सर जी, वो कितना है, K Q Q naught upon X square into D X, और कॉस वन एट्टी कितना होता है, माइनस का वन। तो कुल मिलाकर ये हमारे पास आ गया डी डब्ल्यू माइनस का K Q Q naught upon X square into D X. Okay sir ji, लेकिन हमको कहां तक ले जाना है, बिंदु पी से इनफाइनाइट तक। तो अगर मैं पी से इनफाइनाइट तक बात कर लूं, अगर मैं बिंदु पी से इनफाइनाइट तक, कहां से, पी से इनफाइनाइट तक का कार्य निकालूं, का कार्य, तो वो कितना होगा, वो W बराबर हो जाएगा। ऐसे जितने भी कार्य होंगे छोटे छोटे बिंदु ए बी सी डी जितने भी मिलेंगे उन सभी का योग, और योग को हम लोग समाकलन से जानते हैं, समाकलन से ही, समाकलन का मतलब योग होता है, तो समाकलन लगाएंगे। लेकिन कहां से कहां तक, बिंदु पी से इनफाइनाइट तक। तो बिंदु पी कहां पर, आर से लिमिट हो जाएगी, आर से कहां, इनफाइनाइट तक। ओके सर जी, डी डब्ल्यू कितना है निकाल चुके हैं, जी हाँ ये रखा है, रखिए इसकी वैल्यू, तो वो कितना है, माइनस का K Q Q naught upon X square और डी एक्स, ये रहा हमारा डी एक्स। ओके क्लियर, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है।
तो माइनस का के क्यू क्यू नॉट बाहर आ जाएगा, इसको मैं बाहर निकाल दे रहा हूँ, के क्यू क्यू नॉट बाहर, इंटीग्रेशन के अंदर बचेगा limit R to infinite one upon x square d x. Okay, तो one upon x square d x इसका समाकलन जो होता है वो होता है माइनस का वन अपान एक्स। देखो मैं बता रहा हूँ one upon x square d x इसका जो समाकलन होता है वो होता है माइनस का one upon x plus c, ठीक है। तो आर्बिट्री कांस्टेंट होता है, इसे आ, हम लोग लिखते हैं, यानी समाकलन का ये नियतांक होता है, ठीक है। तो अब ये होता कैसे है, तो देखो ध्यान से, एक फार्मूला होता है x की power n d x, integration x power n d x, ये होता है x power n plus one upon n plus one. समाकलन देखो ये आपको आज उम्मीद करते हैं अच्छे से आती होगी, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, समझ में आ जाएंगी चीजें। इसको अगर मैं यहाँ पर देखूं इसको, तो इसको मैं अगर ऊपर ले जाऊं तो एक्स पावर माइनस दो हो जाएगा डी एक्स। यहाँ पर अगर इसका मैं अब यूज करूं इस फार्मूले का, तो ये कितना बन जाएगा, ये बनेगा एक्स की पावर माइनस दो प्लस वन अपान माइनस दो प्लस वन। यानी चीजें हमारे पास दिखती हुई आ रही हैं कि माइनस दो में से प्लस वन निकलेगा तो माइनस वन आएगा, जो कि माइनस वन आ जाएगा, और यहाँ पर एक्स की पावर माइनस वन होगा जिसे मैं वन अपान एक्स लिख सकता हूँ। तो आपने देखा कि one upon x square d x का जो समाकलन होता है वो कितना होता है, माइनस का वन अपान एक्स। समझ में आ गया, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसका समाकलन लिख सकता हूँ, लिख दूं, ठीक है सर लिख दीजिए, अच्छी बात है। चलो बात करते हैं, देखो भैया ओके, तो ये हमारे पास W जो निकल के आ गया, W external, वो कहाँ तक, ओहो W external वो कहाँ से, बिंदु P से हम लोगों ने इनफाइनाइट तक की बात करी है, ठीक है सर जी। कितना आ गया, तो वो आ गया हमारे पास, देखो जरा ध्यान से, ये कितना माइनस का के क्यू क्यू नॉट, और इसकी जगह पर हम लोग कितना लिख सकते हैं, अभी हमने बताया माइनस का वन अपान एक्स, और लिमिट कितना R to infinite. Okay sir, इस माइनस इनको मैं बाहर निकालूंगा तो माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस का के क्यू क्यू नॉट। अब यहाँ पर लिमिट पुट करते हैं, तो पहले अपर लिमिट और फिर माइनस करके लोअर लिमिट। तो अपर लिमिट रखेंगे तो one upon infinite minus one upon R बन जाएगा, जो कि ये जीरो होता है, तो ये बन जाएगा माइनस का K Q Q naught upon R. इस माइनस की वजह से ये माइनस हो जाएगा। तो जो डब्ल्यू एक्सटर्नल निकल के आया कहाँ से, पी से इनफाइनाइट, वो हम लोगों ने देखा कितना आया, इतना। लेकिन हमको क्या चाहिए था, हमको चाहिए था W external infinite to P. तो यहाँ पर हम लोग W external infinite to P को लिख सकते हैं कितना, माइनस का W external P से इनफाइनाइट, और इसकी वैल्यू अभी हम लोग निकाल चुके हैं वो ये रखी है, तो माइनस माइनस का के Q Q naught upon R, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो कितना K Q Q naught upon R, W external कहाँ से, इनफाइनाइट से पी। ये जो आपको मैं बता रहा हूँ फुल कॉन्सेप्ट के साथ बता रहा हूँ, ठीक है, पूरा कॉन्सेप्ट के साथ कैसे क्या हो रहा है। बहुत सी किताबों में आपको दिया गया होता है, वहां पर जिक्र नहीं होता है कि ये जो बाह्य बल लगत, मतलब जो कार्य होता है वो बाह्य कार्य होता है, कैसा कार्य होता है, इसके बारे में भी जिक्र नहीं है। और दूसरा सीधा सीधा वहां पर बता दिया जाता है कि ऐसे ऐसे ये चीजें ऐसे हो गई, ये माइनस कहाँ से गया, कहाँ से हटा, कुछ नहीं होता, सीधे डायरेक्ट बताते हैं। लेकिन मैं आपको फुल कॉन्सेप्ट के साथ बता रहा हूँ, दिमाग में चीज़ों को बिठा लीजिए अच्छी तरीके से। तो हम लोगों ने डब्ल्यू एक्सटर्नल निकाल लिया इनफाइनाइट टू पी, जो कि हम लोगों को चाहिए था। तो अब बिंदु पी पर अगर मैं बात करूं किसकी, बिंदु पी पर बात करूं विभव की, इसलिए बिंदु पी पर, पर विभव तो वो होगा बी पी बराबर डब्ल्यू एक्सटर्नल बटे क्यू नॉट, यानी कि जो डब्ल्यू एक्सटर्नल है वो क्या कैसा होगा, इनफाइनाइट टू पी होगा। तो यहाँ पर इनफाइनाइट टू पी निकाल लो, रख लो, निकाल चुके हैं हम लोग, कितना है बेटा K Q Q naught upon R और बटे में क्यू नॉट, क्यू नॉट से क्यू नॉट कट जाएगा, तो बी पी यानी कि बिंदु पी पर जो विभव आया वो कितना आया, के क्यू अपान आर, मतलब यहाँ पर के की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught Q upon R. तो ये हमारे पास विभव निकल के आया बिंदु पी पर कितना, K Q naught upon R means one upon four pi epsilon naught Q upon R. Okay, तो बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, फुल कॉन्सेप्ट के साथ मैंने आपको बताया है, चीजें एकदम क्लियर होनी चाहिए। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं कैसे हम लोग निकाले थे। तो बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव पर हम लोगों को चर्चा करनी थी। विभव कैसे आता है, तो हम लोगों की जो आ, भौतिकी है उसमें केवल विभवांतर को डिफाइन किया गया है, लेकिन हम लोगों को अगर विभव की जरूरत पड़ती है तो हम लोग विभव में बिंदु जो बी होता है यानी दूसरा बिंदु होता है उसे हम लोग कहाँ पर ले लेते हैं, अनंत पर मान के चलते हैं। तो अनंत से जब हम लोग वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर लाते हैं, वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर उस परीक्षण आवेश को लाते हैं, तो वहां तक लाने में जो कार्य होता है उसी को हम लोग विभव के द्वारा परिभाषित करते हैं। तो बीपी बराबर डब्ल्यू एक्सटर्नल बटे क्यू नॉट, और जो कार्य होता है वो बाह्यतम कार्य होता है, ठीक है, इनफाइनाइट टू पी पर लाना है। तो मैंने मान लिया कि एक स्रोत आवेश रखा है जिसके जिससे आर दूरी पर बिंदु पी है, जिस पर ही हमको विभव के बारे में चर्चा करनी है, विभव के मान को ज्ञात करना है, ठीक है। अनंत से परीक्षण आवेश को ला रहे हैं, ठीक है। मैंने मान लिया कि भैया एक बिंदु ए है, अब आपको मैं बता चुका हूं कि आवेश को हम लोग कैसे लाते हैं, धीरे धीरे लाते हैं या धीरे धीरे दूर ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि वेग परिवर्तन नहीं होना चाहिए। वेग जैसा था यानी नियत था तो नियत ही रखेंगे, जितना भी होगा उसी को रखेंगे, बदलेंगे नहीं, क्योंकि अगर वेग में परिवर्तन तो उसकी ऊर्जा यानी गतिज ऊर्जा में भी परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपने देखा कि यहाँ पर जो जो बाह्यतम कार्य होता है वो सदैव हमेशा कैसा होता है, कैसा होता है, जो वैद्युत क्षेत्र के द्वारा किया गया कार्य होता है उसके कैसा होता है, विपरीत होता है। ठीक है, दो कॉन्सेप्ट मैंने बताए थे, याद रखिए। ओके, तो यहाँ पर हमको चाहिए क्या, कार्य। तो कार्य के लिए चाहिए होता है बल गुणे विस्थापन, तो बल चाहिए होगा, तो बल कितना, तो वो हमको देखना था। तो हमने बताया कि बल दो प्रकार के होते हैं, संरक्षी और असंरक्षी बल। संरक्षी बल क्या होते हैं कि मतलब एक बिंदु से अगर दूसरे बिंदु तक हम लोग कैसे भी जाएं, कोई भी पाथ लें, तो वहां पर जो कार्य होगा वो सदैव बराबर होगा, हमेशा कैसे भी जाएं। मतलब एक बिंदु यहाँ है, दूसरा बिंदु यहाँ है, यहाँ से हम लोग ऐसे जाएं, ऐसे जाएं, ऐसे जाएं या ऐसे जाएं, कैसे भी जाएं, तो कार्य कैसा मिलेगा, हमेशा बराबर मिलेगा। दूसरी चीज क्या मैंने बताई कि अगर एक, एक, मतलब एक से दो के बीच में अगर गए और अगर दो से एक के बीच में अगर आ, आ गए, मतलब एक से दो के बीच में कार्य और दो से जब एक में आ गए तो कार्य दोनों जगह बराबर होंगे, लेकिन अपोजिट हो जाएंगे, क्योंकि एक इधर गया पॉजिटिव मान के चल रहे हैं, इधर आएगा तो निगेटिव हो जाएगा। तो वही यहाँ पर कॉन्सेप्ट हम लोगों ने यूज किया। ठीक है, तो यहाँ पर देखा कि बिंदु पी, बिंदु ए पर अगर हम देखें, ध्यान दें कि बिंदु ए पर मान लो परीक्षण आवेश रखा है, तो यहाँ पर कितना हम लोगों को मिलेगा, यहाँ पर क्या होगा, थोड़ी कहानी को थोड़ा समझते हैं। तो हमने देखा कि ये स्रोत आवेश इस पर बल लगाएगा कूलाम के नियमानुसार, दूसरे हमने बोल दिया एफ ई वो बाहर की ओर होगा, क्योंकि ये भी प्लस ये भी प्लस बाहर की ओर लगेगा। अब जो बाह्यतम बल होगा वो किधर होगा, अंदर की ओर, क्योंकि विपरीत होगा सदैव, तो ये बराबर होंगे, दोनों बराबर होने चाहिए। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि हम लोग धीरे धीरे करके ही ले जाएंगे या, या जो है धीरे धीरे करके ही अपने पास लाएंगे, समझ रहे हैं आप? ठीक है, तो अगर मैं इसके मान को बढ़ा देता तो ये अचानक चला जाता, जो कि होने नहीं देना है। अगर इसका मान बढ़ जाएगा तो ये अचानक आ जाएगा, तो बढ़ने, बढ़ते हुए नहीं देख सकते हम लोग, ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है दोनों बराबर होने चाहिए। तो हम लोग जानते हैं कूलाम के अनुसार जो वैद्युत बल होता है वो कितना होता है, ये होता है K Q Q naught upon R. R का मतलब ये दूरी हमने मान ली एक्स है तो एक्स स्क्वायर। ठीक है, ओके। तो हमने मान लिया कि अब मैं कहां से ले जा रहा हूं, बिंदु P से इनफाइनाइट तक ले जा रहा हूं। तो मतलब बिंदु P से इनफाइनाइट के बीच में कार्य को हम लोग निकाल रहे हैं, बस माइनस का गुणा कर देंगे तो हमारे पास इनफाइनाइट से P आ जाएगा। ठीक है सर, हमने वही बात कर ली है। तो हमने मान लिया कि ये इसको हम थोड़ा इधर शिफ्ट कर रहे हैं, बिंदु B तक पहुंच गए, तो वो विस्थापन dx ले लिया और dx विस्थापन के लिए हम लोगों ने कार्य निकाला, कार्य का जो फार्मूला था उसका यूज किया। यहाँ पर देखा दोनों के बीच में एंगल कितना है, 180 है, तो उसकी वैल्यू होती माइनस वन रखा, तो ये हमारे पास dw आ गया। और फिर हम लोगों ने पूरा कार्य निकाल लिया, बिंदु P से इनफाइनाइट के बीच के लिए बात कर ली, तो वो हो जाएगा इतना। और यहाँ पर देखा तो वो कार्य कितना आया, माइनस के Q Q naught upon R, और हमको चाहिए इनफाइनाइट टू पी, तो हम लोगों ने यहाँ पर इसका यूज कर लिया, देखा कितना आया, के क्यू नॉट अपान आर, क्लियर एकदम, ओके। तो हमको चाहिए बिंदु बी पर विभव, तो विभव क्या होता है, डब्ल्यू एक्सटर्नल बटे क्यू नॉट, लगाया फार्मूला, क्यू नॉट से क्यू नॉट कट गया, तो बी पी बराबर आ गया के क्यू अपान आर, यानी कि one upon four pi epsilon naught, जब हम लोग के की वैल्यू रख देंगे तो इंटू क्यू अपान आर, तो इतना हो जाएगा, ठीक है। अब जरा बात कर लेते हैं इस पर, इसके थोड़े मात्रक के बारे में, मात्रक पर चर्चा करते हैं, ठीक है। एक चीज समझ में आ गया होगा, हम साफ कर रहे हैं, चलो देखिए आगे थोड़ा और डिटेल में थोड़ा बात कर लेते हैं इस पर थोड़ा। क्या, जैसे मान लो हम लोग पढ़ चुके हैं, मान क्या लो हम लोग पढ़ चुके हैं ना, ये हमारे पास कोई बिंदु आवेश था, तो इससे हमने बिंदु पी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में बात करी थी, वो कितना आया था, के क्यू अपान आर स्क्वायर. और आपको पता है कि तीव्रता कैसी राशि होती है, सदिश राशि होती है, ठीक है, जिसकी दिशा किधर होती है, बाहर की ओर होती है, यानी कि इस तरफ होती है। ओके, ये हम लोगों ने देखा था। यहीं पर अभी हम लोगों ने अभी देखा कि विभव भी देखा कितना आया, वो के क्यू अपान आर आया, यहाँ पर आर स्क्वायर है, यहाँ पर आर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये कैसी राशि होती है, ये अदिश राशि होती है, ये अदिश राशि होती है। अब जरा इसके मात्रक पर बात कर लें तो बी बराबर क्या है, डब्ल्यू अपान क्यू नॉट, ठीक है। तो डब्ल्यू कार है तो इसका मात्रक जूल, और ये आवेश है तो आवेश का मात्रक कूलाम, तो मात्रक क्या निकल के आ जाएगा, जूल प्रति कूलाम। तो बी बराबर आ जाएगा, यानी बी का मात्रक आ जाएगा, बी का मात्रक जूल प्रति कूलाम, जूल प्रति कूलाम। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसके बारे में। तो हम लोगों ने यहाँ पर आज के इस लेक्चर में बहुत ही अच्छी तरीके से जाना विभवांतर क्या होता है, फिर हम लोगों ने विभवांतर के जरिए से विभव को डिफाइन किया, और फिर हम लोगों ने देखा कि कोई बिंदु आवेश है उसकी वजह पर, उसकी वजह से किसी बिंदु पर वैद्युत विभव कितना हो सकता है, उसको भी हम लोगों ने आज के इस सेशन में कवर किया। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है आज का, तो उम्मीद करते हैं आज का लेक्चर आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो सभी लोग, बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस सेशन को लाइक कर दीजिएगा और सभी अपने फ्रेंडों को शेयर कर दीजिए, ताकि उनको ये जो कॉन्सेप्ट मैंने बताए हैं वो अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएं, ठीक है। ओके, मिलते हैं कल, कल के सेशन में। Okay, bye bye.